कठिन हालातों में भी इश्वर पर अटूट भरोसा बना कर रखें. एक अत्यंत गरीब महिला थी जो भगवान श्री कृष्ण पर अटूट विश्वास करती थी. एक बार उसकी स्थिती बेहत दैनी अहो गई. घर में खाने पीने के लिए कुछ नहीं था. कई दिनों से परि रेडियो के माध्यम से भगवान श्री कृष्ण तक पहुचाई और उनसे मदद करने की बिंती की. रेडियो का वो प्रसारण एक घमंडी नास्तिक और अहंकारी उद्योग पती ने सुना और उसने सोचा कि क्यों न इस महिला के साथ कुछ ऐसा मजाक किया जाए कि उसकी श सेक्रेटरी को कहा कि धेर सारा खाना और महिने भर का राशन उस महिला के घर पर दे कर आओ और जब वो महिला पूछे कि ये किस ने भेजा है तो कह देना कि शैतान की ने भेजा है। जब सेक्रेटरी महिला के पास सामान पहुचाने गई तो पहले उसके परिवार में क्रिप्थ होकर भोजन किया फिर वो सारा राशन अलमारी में रखने लगी उसने एक बार भी सेक्रेटरी से ये नहीं पूछा कि राशन किसने भेजा ये देखकर सेक्रेटरी से रहा नहीं गया तब उसने महिला से कहा कि क्या आपको इस बात की कोई उचसुकता नहीं है कि ये राशन आपके पास किसने भेजा है उस महिला ने जवाब दिया कि मैं आखिर इतना क्यों सोचू मुझे मेरे श्री कृष्ण पर पूरा भरोसा है जब मेरा कृष्ण किसी को आदेश देता है तो बड़े से बड़े शैतानों को भी उसके आदेश का पालन करना पड़ जाता है वो जो भी करेगा अच्छा ही करेगा इस कहानी से हमें ये सीख लेनी चाहिए कि आप किसी भी हालात में क्यों न हो इश्वर पर अपना अटू भरोसा कायम रखें आपके जीवन में जो कुछ भी आपको मिला है वो आपके ही कर्मों का नतीजा है लेकिन जब भी आपको उस इश्वर की जरूरत होगी और उसे दिल से याद करेंगे तो वो आपकी मदद किसी न किसी रूप में जरूर करेंगे और डी कृष्णा लाब टुवर्ड्स हिस देवोटी पौरानिक कथा के अनुसार एक बार की बात है किसी नगर में एक राजा ने एक मंदिर बनवाया जिसमें श्री कृष्ण की एक मूर्ती भी रखवाई लेकिन उसकी कभी पूजा नहीं की पूजा करने के लिए मंदिर में एक पुजारी को रखा गया पुजारी मियमित कनहया जी को नहलाता और बड़ी ही श्रधा भाव से उनकी पूजार चना करता राजा भी रोज कानहाजी के लिए एक पूलों की माला भेज देता था और जब वह दर्शन करने आता तो पुजारी उस माला को उतार कर राजा को पहना देता ऐसा करते करते पुजारी की भी उम्र बीट चुकी थी एक दिन किसी वजह से राजा नहीं आ सका तो उसने एक सेवक के हाथ मंदिर में माला पहुचा दी और कहलवाया दिया कि आज वह मंदिर नहीं आएगा इसलिए पुजारी उसका इंतजार ना करें इतना कहकर सेवक चला गया पुजारी ने हमेशा की तरह कनहयाजी को माला पहना दी लेकिन जब शाम हुई तो पुजारी यह सोचने लगा माला उतार कर किसे पहनाई जाए उसने सोचा क्यों मैं ये माला आज मैं ही पहन लू वैसे भी मेरी उम्र हो चली है जीवन का क्या पता कब कत्म हो जाए इतना सोच कर पुजारी ने माला उतार कर अपने गले में डाल ली लेकिन इतने में ही सेवक आ गया और उसने बताया कि राजा की सवारी मंदिर में पहुचने वाली है राजा की सवारी आने की बात जब पुजारी ने सुनी तो वह डर गया उसने सोचा कि अगर अगर राजा ने उसे देख लिया तो वह तो मरवा ही डालेंगे आननफानन में पुजारी ने माला उतार कर वापस कनहयाजी को पहना दी जैसे ही राजा अंदर आया तो हमेशा की ही तरह पुजारी ने माला कानहा जीते गले से उतार कर राजा को पहना दी लेकिन माला पर लगा सफेद बाल देखकर राजा समझ गए कि पुजारी ने यह माला स्वय ही पहनी थी बस पिर क्या था राजा क्रोधित हो उठे और उन्होंने गुस्से में पुजारी से पुछा की माला पर सफेद बाल कहां से आया तब राजा की बात सुनकर पुजारी डर गया और बोल पड़ा ये तो कनहया जी का है अब तो राजा और भी क्रोधित हो गए क्योंकि कान्हा तो भगवान है और उनके बाल सफेद कैसे हो सकते हैं इसलिए राजा ने फर्मान सुना डाला की कल श्रिंगार के समय राजा खुद आएंगे और देखेंगे सच में ही कान्हा जी का सफेद बाल है या पुजारी जूठ बोल रहा है उन्होंने कहा कि अगर पुजारी ने जूठ बोला होगा तो उसे फासी दे दी जाएगी राजा का फर्मान सुनकर पुजारी का बुरा हाल हो गया उसने सोचा अब क्या करें कहा जाए अब तो उसका मरना तय है तब रोते रोते वह भगवान की शरण में पहुचा और उनसे कहा कि हे केशव मुझसे जूठ बोलने का अपराद तो हुआ है लेकिन हो सके तो मुझे ख्षमा कर दें और राजा से रक्षा करें पुजारी ने कहा कि हे माधव आपकी सेवा करते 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 मैं व्रिद्ध हो चुका हूँ अब आप मुझे माफ कर दीजिए ऐसी गलती दोबारा नहीं होगी यही कहते खते पुजारी की न जाने कब आख लग गई और उसकी आख तब खुली जब सुभा हो चुकी थी उधर सुभा होते ही राजा भी आ गया और कहने लगा आज कानहा जी का श्रिंगार भग खुद करेगा ऐसा कहकर जैसे ही राजा ने कान्हा जी का मुकुत उतारा तो देखा कि श्री कृष्ण के तो सारे बाल ही सफेड है लेकिन राजा को फिर भी यकीन नहीं हुआ उसे लगा कि फांसी के डर से पुजारी ने ही बालों को रंग दिया होगा राजा ने सोचा कि क्यों न कन्हा जी का एक बाल तोर कर देखा जाए इसके बाद राजा ने कान्हा जी का एक बाल तोर लिया लेकिन जैसे ही बाल तूटा कन्हा ते सिर से खून की धारा बहने लगी यह देखकर राजा भगवान के चर्णों में गिरकर माफी मांगने लगा तभी श्री कृष्ण की मूर्ती से आवाज आई है राजन तुमने मुझे केवल मूर्ती मात रही समझा इसलिए आज से मैं तुम्हारे लिए केवल मूर्ती मात रही रहूँगा लेकिन पुजारी ने सच्चे मन और पूरी श्रद्धा से मेरी भक्ती की है इसलिए उसकी अनन्य भक्ती को देखकर मुझे अपने बाल सफेट करने पड़े कनहया जी ने कहा कि भक्ती में कभी भी संशय नहीं होना चाहिए और सच्चे भक्त की लाज तो मैं कभी जाने ही नहीं देता क्या करें देता झाल से और सफेट से क्वलबं करें दें करने देखकर प्ती को श्रद्ण कालैं जमีक्त काल अजे लाग झाल झाल